Hello जी, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। आपका स्वागत है मेरे चैनल 222 Tarot Hindi Urdu पे। और अब मैं रीडिंग करूँगी पाइसिस, पाइसिस साइन की 2020 दिसंबर 2020 की मंथली रीडिंग के पाइसिस, अ, जो साइन है उनकी लव और कैरियर लाइफ में क्या होने वाला है दिसंबर 2020 में की प्रेडिक्शन करूँगी मैं, ठीक है, कि ओवरऑल आपकी लाइफ में क्या होने वाला है दिसंबर 2020 में, क्या न्यूज़, क्या गुड न्यूज़ आपको मिलेगी, क्या सरप्राइज़ मिल सकते हैं आपको, क्या चेंज आ सकता है। आपने वीडियो को लाइक करना है और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है। नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए ताकि जब भी इस चैनल पर रीडिंग अपलोड हो आप उसी वक्त रीडिंग देखें ताकि मिस ना कर सकें, ठीक है। तो अब देखते हैं कि पाइसियंस की ओवरऑल आप लोगों की लाइफ में दिसंबर में क्या होने वाला है, क्या चेंज आने वाला है। एट ऑफ कप्स, तो आप हो सकता है वाटर साइन के साथ डील कर रहे हो, पाइसिस, कैंसर, स्कॉर्पियो, ओके। आ, फिर हमारे पास है जस्टिस, ओके, आ, लिब्रा हो सकते हैं जिनके साथ आप डील कर रहे होंगे। King of pentacles, earth sign हो सकते हैं, टॉरस, विर्गो, कैप्रिकॉन जिनके साथ आप डील करेंगे या कर रहे हैं ऑलरेडी, ओके। फिर हमारे पास है स्ट्रेंथ, लियो हो सकते हैं, टू मेजर आर्काना हमारे पास ऑलरेडी हैं। अब मज़ीद देख लेते हैं क्या है। एम्प्रेस, वाओ, टॉरस और लिब्रा हो सकते हैं जिनके साथ आप डील कर रहे होंगे। लिब्रा यहाँ पे स्ट्रॉन्ग है। फिर हमारे पास है two of swords, air sign, Gemini, Libra, Aquarius. और फिर है seven of cups, water sign again, okay. Bottom of the deck हमारे पास है हैंगमैन, ओके। तो पाइसिस के साथ स्पेशली हो सकता है आप डील कर रहे हो। अब मुझे लगता है कि आपका, वाओ, मुझे दिखाना चाहिए आपको, bottom of the deck king of queen of pentacles और हमारे पास किंग ऑफ पेंटिकल्स ऑलरेडी है, तो इसका मतलब कपल। तो अब मुझे लगता है कि आप में से काफ़ी सारे लोग अपने कपल का वेट कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा आप अपने उस पार्टनर का वेट कर रहे हैं, अपने डिवाइन मैस्कुलिन का, अपने डिवाइन फेमिनिन का, ऐसा पार्टनर जिनके दरमियान, आप दोनों के दरमियान में जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी अरसे से स्टक हुआ हुआ है, आगे नहीं बढ़ रहा, मूव नहीं हो रहा, ठीक है, रिलेशनशिप मूव नहीं हो रहा, उनकी तरफ से कोई भी खबर नहीं है, कोई कांटेक्ट नहीं है, कोई बात आगे नहीं बढ़ रही है, कोई मूवमेंट आगे नहीं चल रही है आप दोनों के दरमियान में, ठीक है। आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं, आपको समझ नहीं आ रही कि कब ये इंसान आपसे बात करेगा या आपसे कम्युनिकेशन करेगा। और एट ऑफ कप्स हो सकता है ये इंसान आपको छोड़ के चला गया हो, या आपका एक्स हो सकता है, या पास्ट लवर हो सकता है, या अभी वाला लवर हो सकता है, लेकिन आप दोनों के दरमियान में जो सिचुएशन है वो बिल्कुल भी ग्राउंडेड नहीं है, ठीक है। चीज़ें आप दोनों के दरमियान में बिल्कुल ठीक नहीं हैं। हो सकता है कम्युनिकेशन का प्रॉब्लम है, हो सकता है आप दोनों ही एक दूसरे से बात करने से कतरा रहे हैं या एक दूसरे को समझ नहीं पा रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें आप दोनों के लिए कंफ्यूज हैं, ठीक है। सेवन ऑफ कप्स, जहाँ तक मुझे लगता है आपकी energy with the empress energy है पाइसेस इस मंथ। ज़रूरी नहीं है आप लड़की या लड़का जो भी हैं आप इस वीडियो को देख रहे हैं, आपका फोकस जो होगा वो अपनी सक्सेस पे होगा। आप अपने ऊपर फोकस करने की कोशिश करोगे क्योंकि king of pentacles is definitely कि आप चाहोगे कि आपका जो आपका ध्यान है या आपका फोकस है वो अपने फाइनेंसिस की तरफ हो, आपकी जॉब की तरफ हो, आपकी स्टडी की तरफ हो, कुछ क्रिएटिव आइडियाज़ की तरफ हो। लेकिन अगर हम इमोशनली बात करेंगे पाइसेस तो आपकी जो इमोशनल लाइफ है वो काफ़ी ठीक नहीं है, क्योंकि हो सकता है कि किसी तरह का पेन से आप गुजर रहे हों, एक सेपरेशन से आप गुजर रहे हैं, या किसी तरह का कन्फ्यूजन है आपकी लाइफ में जो ठीक नहीं हो रहा, क्योंकि आपको मैसेज का नहीं, आपको मैसेजेस नहीं मिल रहे या आपको सही तरह से क्लैरिटी नहीं है इस सिचुएशन की, इस इंसान की फीलिंग्स की, या आगे क्या होगा, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा परेशानी है। जो लोग सिंगल हैं उनके लिए हो सकता है कि आपके पास इस वक्त आपका दिमाग बहुत सारी जगहों पे घूम रहा है, क्या चीज़ करूं क्या चीज़ ना करूं, ऑप्शंस भी हो सकती हैं लव में, या वैसे ही लाइफ में बहुत सारी चीज़ें इस वक्त चल रही हैं कि आपका माइंड जो है वो समझ नहीं आ रहा होगा डिसीजन लेने में क्या करूँ क्या ना करूँ, ठीक है। ये वर्क से रिलेटेड भी हो सकता है या स्टडी से रिलेटेड भी हो सकता है, ठीक है। जहाँ तक एम्प्रेस की बात आती है, यहाँ पे आप में से काफ़ी सारे लोग जो हैं, आपका पाइसेस जो आपका फोकस होगा वो आपकी अपनी ब्यूटी पे, अपनी अपनी सेल्फ़ लव पे, अपनी सेल्फ़ केयर पे, अपने ऊपर तवज्जो आपकी पूरी फोकस होगी कि आप अपने आप का ख्याल करें, ठीक है, अपनी हेल्थ का ख्याल करें। आ, आप फाइनेंशियली अपने आप को आप पूरी कोशिश करोगे कि आप जितना आप ओपन कर सकते हो, एक्सप्लोर कर सकते हो चॉइसेस आप करो, ठीक है। स्ट्रेंथ का मतलब भी ये है कि आप काफ़ी अरसे से इस इंसान का वेट कर रहे हो कि ये आए, आपको अपनी फीलिंग एक्सप्रेस करे, आपसे कम्युनिकेशन करे, आपसे बात करे कि ये इंसान क्या चाहता है। या हो सकता है काफ़ी अरसे से आपको कमिटमेंट का वेट था, शादी का इंतज़ार था, प्रपोज़ल का वेट था कि ये इंसान आपको बात करे, ठीक है। लेकिन ज़्यादातर मुझे लगता है ये वो इंसान आपकी लाइफ में वापस आ रहा है जिसने आपको दुख दिया, जिसने आपको तकलीफ़ दी, जिसने आपको कंफ्यूज रखा, जिसने आ, हो सकता है आ, आपको नहीं अपने CAREER को पहले चूज़ किया, अपने अपनी फैमिली को पहले चूज़ किया, ठीक है। या ये कुछ भी ऐसी चीज़ थी जिसकी वजह से इस इंसान ने आपके साथ कुछ गलत किया, ठीक है। या आप हो सकते हैं पाइसेस, आपने इस इंसान के साथ गलत किया तो आप इस मंथ जो है आप उस चीज़ को फील करोगे, उस पास्ट वाली मिस्टेक को फील करोगे, आपको एक रिग्रेट होगा इस इंसान के पास जाने से, इस इंसान से बात करने से, कतराने से कि कैसे उस बात को छेड़ा जाए, कैसे इस इंसान से माफ़ी मांगी जाए। लेकिन अगर इस इंसान ने आपको तकलीफ़ दी है, या जो भी आपका एक्स है या जो भी आपकी लाइफ में वापस आ रहा है जिसने आपको हर्ट किया था, क्योंकि यहाँ पे जस्टिस का कार्ड है, इसका मतलब कार्मिक जस्टिस, आपको डेफिनेटली जस्टिस मिलेगा, आपको एक किस्म की आपको ये माफ़ी मिलेगी, आपका जो इंतज़ार है वो ख़त्म होगा विद the hangman, क्योंकि आप काफ़ी अरसे से इंतज़ार कर रहे थे कि ये इंसान आपसे बात करे, आपको अपनी फीलिंग की एक्सप्रेस करे, कम्युनिकेशन करे आपसे, आपको सच बताए, क्योंकि जस्टिस is a like सच। आप डेफिनेटली सच जानना चाहते हो, ट्रूथ जानना चाहते हो और आपको वो सच मिलेगा इस इंसान की तरफ से। फाइनली ऐसा कम्युनिकेशन या ऐसी बात जो काफ़ी अरसे से आप दोनों एक दूसरे से नहीं कर रहे थे या रुकी हुई थी इस इंसान की तरफ से, वो फाइनली जाके ये इंसान अपनी फीलिंग एक्सप्रेस करेगा, ठीक है। और आप, क्योंकि हो सकता है स्ट्रेंथ का मतलब आपने काफ़ी अर्सा वेट किया, आप पेशेंस रखा आपने और फाइनली आपकी जाके रिकन्सिलिएशन होगी इस इंसान के साथ। या आप कह सकते हो कि जब ये इंसान आपसे माफ़ी मांग लेगा तो आप इसको माफ़ कर दोगे, तो हो सकता है आप इस इंसान को ना चूज़ करो, आप किसी और को चूज़ करो, क्योंकि आपके पास ऑप्शंस हो सकती हैं, ठीक है। या आप ये कह सकते हो कि आपकी, आपके पास चॉइस है कि अब आप इस इंसान को चूज़ करना चाहते हो या अपने ऊपर फोकस करना चाहते हो, क्योंकि अब आपको रियलाइज़ हो गया है कि आपको क्या चाहिए लाइफ में, ठीक है। विद द एम्प्रेस एनर्जी आप इतना अपने आप का फोकस अपनी हीलिंग पे है, आ, अपने ऊपर है, ठीक है। तो आप डेफिनेटली अट्रैक्शन, तो ये इंसान आपसे बहुत अट्रैक्टिव होगा, ये बहुत इंसान न्यू लवर भी हो सकता है जो आपसे अट्रैक्टिव होगा और आपकी तरफ आने की कोशिश करेगा। लेकिन मुझे पास्ट वाला इंसान नज़र आ रहा है जिसने आपको हर्ट किया, वो माफ़ी मांगेगा। वो जो आपका इंतज़ार था वो ख़त्म हो गया विद द हैंगमैन। काफ़ी अरसे से आपने वेट किया, कितने सालों से, महीनों से, तो फाइनली वो जो इंतज़ार है आपका ख़त्म होगा। अट्रैक्शन, बहुत अट्रैक्शन है, ये बहुत अट्रैक्टिव होंगे इंसान आपकी तरफ। You deserve love. आप में से काफ़ी सारे लोग डेफिनेटली आपको पता चल गया है कि आप डिज़र्व करते हो लव और आप उसी इंसान को चूज़ करोगे जो आपके साथ सच बोलेगा, जो आपको एक आपको अहमियत देगा, आपको वैल्यू देगा, ठीक है, आपको रिलेशनशिप में समझेगा, आपको प्यार देगा। That's what you need, okay. You want to know honesty, you want to know truth, जिसके साथ बैलेंस होगा। एक्सप्रेस your love, बिल्कुल ये इंसान डेफिनेटली आपको जाके अपनी फीलिंग एक्सप्रेस करेगा। इस मंथ में बहुत सारे लोग आपको ये इंसान फाइनली अपनी फीलिंग एक्सप्रेस करेगा, क्योंकि आप काफ़ी अरसे से इस इंसान का वेट कर रहे थे कि ये आए और अपनी फीलिंग आपको एक्सप्रेस करे। और हमारे पास है प्लेफुलनेस। काफ़ी सारे लोगों के लिए ये न्यू लव हो सकता है जिसकी तरफ आप अट्रैक्टिव होंगे या वो आपकी तरफ अट्रैक्टिव होंगे, तो बातचीत, कन्वर्जेशन चल सकती है, ठीक है। फिर हमारे पास है कोडिपेंडेंसी। सो हो सकता है काफ़ी सारे लोग आ, जो ये इंसान आपकी तरफ आ रहा है उनकी तरफ से कोई फेयर हो सकते हैं रिलेशनशिप का या फाइनेंसिस का या उनकी फैमिली इश्यूज़ हो सकते हैं, वो स्टिल वहाँ पे होंगे, ठीक है। ये चीज़ आपने भूलनी नहीं है, स्टिल वो फेयर्स उनकी तरफ से होंगे। वेरी सून, बिल्कुल ये इंसान वेरी सून आपकी लाइफ में आने वाला है। मेक the effort, ये इंसान डेफिनेटली एफर्ट करेगा, आपकी तरफ आने की कोशिश करेगा और आपसे बात करने की कोशिश करेगा, माफ़ी मांगने की कोशिश करेगा और एक नई शुरुआत, एक नई, नया जो है, आ, नए न्यू स्टार्ट जो है करने की कोशिश करेगा। लेकिन आपकी चॉइस है कि आप इस पास्ट वाले पर्सन को माफ़ करेंगे या इसको जाने देंगे, और हो सकता है आपकी लाइफ में और चॉइसेस हो।
ठीक है, आप उसको चूज़ करने के लिए हो। कोई नया इंसान भी आपकी तरफ अट्रैक्टिव हो सकता है, आपसे बात करने की कोशिश कर सकता है। और अगर आप सिंगल हैं तो हो सकता है आपकी लाइफ में कोई आए, आप उनसे बात करने की कोशिश करो। फाइनेंसेस भी मुझे ठीक लग रहे हैं आप में से काफ़ी सारे लोगों के, ठीक है। फोकस आपका उसी पे होगा, चॉइसेस भी हो सकती हैं उसमें। फेलियर, ओके, आप डेफिनेटली ये वो इंसान आपकी लाइफ में आ रहा है जिसके साथ आपको फील हुआ था कि फेलियर है, कि आपका रिलेशनशिप कभी इस इंसान के साथ चल नहीं पाएगा, या वो आपको छोड़ के चले गए थे और आपको फील हुआ था कि ये फेलियर है, कि इस इंसान ने आपको चुना नहीं, ठीक है। We have judgement. Um, अब ये इंसान एक किस्म की, इसको हो सकता है इसकी सोल अवेकनिंग हुई है, ये इस इंसान की अचानक से ही, अब जजमेंट का मतलब ये है कि आपके पास, ठीक है, अब आम, जो की है वो आपके हाथ में है, कि डिसीजन है वो अब आपके हाथ में है कि आप इस इंसान को माफ़ करोगे। जजमेंट का मतलब रिकन्सिलिएशन भी होता है, दोबारा से एक नई स्टार्ट, एक नया बर्थ रिलेशनशिप में, या आप अपनी लाइफ में एक नया शुरुआत चाहते हो और आप नहीं चाहते कि इस इंसान के साथ, इस फेलियर इंसान के साथ जिसने आपको पहले ऑलरेडी नहीं चुना, तो अब आप इसको नहीं चुनोगे, ये आपकी मर्ज़ी है। लेकिन डेफिनेटली ये वही इंसान है जिसने आपको हर्ट किया था, आपकी लाइफ में वापस आने वाला है। और ये इंसान आपके साथ चेंज चाहता है, या आप चाहते हो कि आपकी लाइफ में आप चेंज हो, क्योंकि आप नहीं चाहते कि आप इस इंसान को दोबारा जो है अपनी लाइफ में एक्सेप्ट करो। ओके, तो ये अब आपकी रीडिंग है। I hope कि आपके साथ रेजोनेट किया हो। Like, share and subscribe. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। बाय।